खमा घड़ी आप देख रहे हैं Rajasthani Reaction. अक्सर ऐसा देखा गया है कि जो व्यक्ति शिखर छू रहा होता है, लोग उसको गालियां देकर, उसको बुरा भला कहकर या उसको बदनाम करके उसको नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं और उसके साथ साथ उसकी जो प्रसिद्धि उसको मिल रही है उसमें अपना नाम करने की कोशिश करते हैं, कहीं पर स्टैंड करने की कोशिश करते हैं। Kantara की मैं बात कर रहा हूं, ऋषभ शेट्टी की मैं बात कर रहा हूं। Kantara के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है। एक एक्टिविस्ट हैं, एक एक्टर हैं चेतन कुमार, उन्होंने एक नया विवाद खड़ा कर दिया है। इस विवाद से कुछ लोग जानकार होंगे, कुछ लोग अछूते होंगे। चलिए इस वीडियो में उन्हीं के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में आगे चले उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपको मेरा ये चैनल पसंद आता है और इस तरह के वीडियो अच्छे लगते हैं, फिल्मों के बारे में अगर आप सारी जानकारी चाहते हैं, रिव्यू चाहते हैं, रिएक्शन चाहते हैं, मेरा रिएक्शन चाहते हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और हाँ, अगर आपको मेरे चैनल के वीडियोज़ के नोटिफिकेशन नहीं मिल रहे हैं तो मुझे ज़रूर बताइए, आप बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर लीजिए। Kantara लगभग हर सिनेमा प्रेमी ने, हर फिल्म प्रेमी ने देख ली है और कोई भी इसके प्रेम से, इसके ट्रांस से अछूता नहीं है। सभी लोग ये फिल्म देखने के बाद सिर्फ इसकी बड़ाई कर रहे हैं, 110% इसकी बड़ाई कर रहे हैं। कोई भी मुझे अभी तक एक रिव्यू, एक व्यक्ति ऐसा कहता नहीं मिला कि जिसने इस फिल्म के बारे में कोई भी माइनस पॉइंट गिनाया हो। अगर इस फिल्म में कोई माइनस पॉइंट होगा भी तो ये फिल्म इतनी लार्जर देन लाइफ है, इतनी इतनी भक्ति भाव में लीन है ये फिल्म कि वो माइनस पॉइंट छुपा रह गया होगा। लेकिन एक व्यक्ति ऐसा खड़ा होता है हम सब में जो इस फिल्म की बुराई करता है, इसको पाखंड बताता है, इसको झूठ बताता है। एक्टिविस्ट और एक्टर चेतन कुमार 18 अक्टूबर को ट्वीट करके सभी के दिलों पर राज कर रही इस फिल्म Kantara के लिए उन्होंने एक विवाद खड़ा कर दिया है। उन्होंने ट्वीट पर लिखा कि खुशी है मुझे कि हमारी कन्नड़ फिल्म नेशनल लेवल पे सबको पसंद आ रही है। डायरेक्टर ऋषभ शेट्टी ये दावा करते हैं कि Bhoota Kola हिंदू संस्कृति है, ये झूठ है। हमारी पाबंडा, नालिके, पारावा की बहुजन परंपराएं हैं, वैदिक ब्राह्मणवादी हिंदू धर्म से पहले की है। हम चाहते हैं कि मूल निवासी संस्कृतियों को ऑन और ऑफ स्क्रीन पर सत्य रूप से दिखाया जाए। इतना ही नहीं, चेतन ने यह भी स्टेटमेंट दिया कि हिंदू धर्म की शुरुआत से पहले Karnataka की धरती की अपनी अलग संस्कृति, परंपरा और इतिहास रहा है। उन्होंने इतना तक कह दिया कि Bhoota Kola और बाकी जो प्रथाएं हैं वो आदिवासी संस्कृति का हिस्सा है और हजारों सालों से हैं। अब यहां पे उनका बेसिकली ये मोटिव है कि हिंदुओं में से आदिवासियों को अलग किया जाए, जबकि इसमें आदिवासियों को या फिर जो भी वो ट्राइब रहा होगा, जो भी वो समूह रहा होगा, उसे हिंदू ही बताया गया है, उन्हें अलग नहीं बताया गया है। लेकिन अब कुछ ऐसी शक्तियां हैं जो काम कर रही हैं जो हिंदुओं को बांटने में लगी हुई है। कभी हम गुजर हो जाते हैं, कभी हम राजपूत हो जाते हैं, कभी हम ब्राह्मण हो जाते हैं, कभी हम शूद्र हो जाते हैं। और अब इस फिल्म का बेस लेकर आदिवासियों को हिंदुओं से अलग किया जा रहा है। और अब दिखती सी बात है कि लोग जो हैं वो एक्टर और एक्टिविस्ट चेतन कुमार के इस स्टेटमेंट का विरोध कर रहे हैं, खुल के विरोध कर रहे हैं। एक इंटरव्यू में ऋषभ शेट्टी ने यह भी कहा कि Bhoota Kola प्रथा संस्कृति जो है वो हिंदू संस्कृति का अंग है। उन्होंने ये भी कहा कि मैं एक हिंदू हूं और मेरे धर्म और प्रथाओं पर मुझे विश्वास है, जिस पर कोई भी प्रश्न नहीं उठा सकता। हमने जो भी कहा है वो उस तत्व के माध्यम से है जो हिंदू धर्म में मौजूद है। उन्होंने यहाँ पर डिस्क्लेमर भी दिया कि जब हम फिल्म बना रहे थे तो Bhoota Kola और ये जो प्रथाएं हैं, जो रीति रिवाज है, इनको फॉलो करने वाले लोग भी हमारे साथ में मौजूद थे, ताकि हम सारी सावधानियां रख सकें कि हम कुछ भी गलत ना दिखाएं और कुछ भी बड़ा चढ़ा के ना दिखाएं, जो सच है वो दिखाएं। इधर श्री राम सेना के चीफ प्रमोद मुतालिक ने एक्टर चेतन कुमार के स्टेटमेंट पर ही उनको पलटवार कर दिया है। उन्होंने ही कह दिया है कि एक्टर चेतन कुमार जो हैं वो तो पहली बात तो वो कम्युनिस्ट है और नास्तिक हैं और वो हिंदू संस्कृति में विश्वास ही नहीं रखते हैं, तो उन्हें ये सब कहने का कोई हक नहीं है। अब ये तो देखिए ह्यूमन हिस्ट्री रही है कि जो भी चढ़ रहा होता है सफलता की सीढ़ियां, लोग उसे गालियां देते हैं, ताकि क्योंकि ऊंचे लोगों पर पत्थर मारने से आप भी जो छोटे लोग होते हैं उन्हें भी थोड़ी सी सस्ती पब्लिसिटी मिल जाती है। तो ये सस्ती पब्लिसिटी के अलावा कुछ नहीं है। आपने सभी ने ये मूवी देखी और आप जानते हैं कि कितनी आस्था से, कितनी भक्ति से ये फिल्म बनाई गई है। मैं आपको बता दूं कि अभी तक इसका कलेक्शन कितना हो चुका है। ऋषभ शेट्टी ने इस फिल्म को पहले कन्नड़ भाषा में ही रिलीज किया था, उसके बाद ये हिंदी बेल्ट में लेकर आए हैं। इसको हिंदी इसकी डबिंग की गई है और डबिंग में भी उन्होंने कोई घास नहीं काटी है, बहुत परफेक्शन के साथ इसकी हिंदी डबिंग की गई है। सारे गाने इसके बहुत अच्छे हैं। अभी तक ये हिंदी बेल्ट में इकतीस करोड़ रुपए के ऊपर कमा चुकी है, कलेक्शन कर चुकी है। और जब दिवाली थी उसके बाद भी लोगों ने जी भर भर के इस मूवी को देखा है। हिंदी बेल्ट में इस तरह की मूवी को फुल हाउसफुल मिलना एक बहुत बड़ी बात है, तो हमारे बॉलीवुड वालों को भी इनसे सीखना चाहिए। और बात करें आईएमडीबी रेटिंग की, तो अभी तक इसकी आईएमडीबी रेटिंग भी सबसे हाईएस्ट हो चुकी है। इसकी आईएमडीबी रेटिंग 10 में से 9.3 है जब लास्ट मैंने चेक किया था। कुल मिला के देखें तो सभी भाषाओं को मिलाकर ये फिल्म जल्दी से 200 करोड़ के ऊपर जाने वाली है और शायद अभी तक जा भी चुकी होगी। जिस फिल्म में Bhoota Kola को आधार बनाया गया है उसकी आस्था पर सवाल उठाना बेबुनियाद है। खैर, आपको ये रिएक्शन इस विवाद पर मेरा कैसा लगा? Kantara फिल्म आपने देखी है तो ज़रूर नीचे पूरी भक्ति के साथ आप कमेंट में लिखें कि आपको ये फिल्म कैसी लगी और ये वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। लेकिन इस वीडियो के साथ साथ इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप सभी को घड़ी घड़ी खम्मा।